Good morning students. Today we will discuss about book work of chapter fifth. देखो बच्चों, जो हमारा फिफ्थ चैप्टर है उसके क्वेश्चन आंसर हैं वो हम कर चुके हैं। आज जो फिफ्थ चैप्टर का बुक वर्क है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, फिफ्थ चैप्टर है हमारा acid base and salt. Book work में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है MCQ, multiple choice question है। क्या है? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में है कि acid present in curd sour milk is, कि जो कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है कर्ड मीन्स दही के अंदर या सोर मिल्क मीन्स जो मिल्क है वो खट्टा हो जाता है उसके अंदर। तो इसका आंसर होगा बच्चों सी, कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? Lactic acid. Okay, next second number में क्वेश्चन है हमारा the substance which turn blue litmus red is, कि जो ब्लू लिटमस है वो रेड हो जाएगा तो हमारा सॉल्यूशन कैसा होगा? एसिडिक होगा। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? बी। ओके, नेक्स्ट है question number three, a base, base है उसका जो टेस्ट है वो कैसा होता है? बिटर टेस्ट होता है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा बच्चों ए, क्योंकि जो ब्लू लिटमस को रेड करे वो क्या होता है? एसिड होता है। कैबेज टर्न पर्पल कैबेज को रेड कर देता है वो भी नहीं है। टर्मेरिक पर कोई इफेक्ट नहीं डालता है, ये भी नहीं है, क्योंकि बेस है वो क्या है? टर्मेरिक के ऊपर इफेक्ट डालता है, कैसा हो जाता है? रेड हो जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? फर्स्ट इसका आंसर होगा ए, कि जो बेस होते हैं उसका टेस्ट कैसा होता है? बिटर होता है। Baking soda turn, baking soda क्या करता है बच्चों कि टर्मेरिक को भी रेड करता है, क्योंकि बेकिंग सोडा है वो क्या है? बेस है, तो टर्मेरिक भी रेड हो जाएगी। पर्पल रेड कैबेज है वो कैसी हो जाएगी? ग्रीन हो जाएगी। रेड लिटमस है वो ब्लू हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों? डी, ऑल ऑफ दीज. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, China rose indicator is turn green by a solution, this solution is, कि जो चाइना रोज इंडिकेटर है वो ग्रीन हो जाता है सॉल्यूशन में, तो सॉल्यूशन है उसका नेचर कैसा होगा? तो बच्चों ग्रीन होता है चाइना रोज, तो सॉल्यूशन का नेचर क्या होगा? बेसिक, क्योंकि अगर चाइना रोज रेड होता, डार्क पिंक होता, मेजेंटा होता तो क्या होता? एसिडिक। अब जब ग्रीन हो रहा है तो क्या है हमारा सॉल्यूशन क्या है? बेसिक है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्या है? वन वर्ड आपको बताना है। वन वर्ड में क्या है कि एसिड ऑब्टेन फ्रॉम मिनरल, कि वह जो मिनरल एसिड ऑब्टेन किए जाते हैं मिनरल से, तो उसको हम क्या बोलते हैं? मिनरल एसिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? मिनरल एसिड बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद है the base which dissolve in water, way base को वाटर के अंदर डिजोल्व कर देते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? एल्कलाई बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट है third, a base used in white washing. White washing में जो बेस यूज होता है वो क्या है? स्लेक्ड लाइम होता है। क्या है बच्चों? Slaked lime. ओके, नेक्स्ट है हमारा fourth question, a substance that change it colour when added to an acid और ए बेस। जब कोई भी सब्सटेंस जब हम ऐड करते हैं एसिड और बेस के अंदर तो उसका कलर चेंज हो जाता है एसिड और बेस का। एसिड और बेस क्या होता है वो? एसिड बेस इंडिकेटर, ठीक है। किसी सब्सटेंस का कलर चेंज हो जाता है जब उसके अंदर एसिड या बेस ऐड करते हैं, ऐड करते हैं तो क्या होता है? Acid base indicator. Natural indicator which is pink in neutral solution and change is green in basic solution. China rose होता है बच्चों, उसका जो न्यूट्रली वो पिंक कलर है, लाइट पिंक कलर है, और जब बेसिक सॉल्यूशन में उसको हम डालते हैं तो वो कैसा हो जाता है? ग्रीन हो जाता है, ठीक है। और एसिड में डालेंगे तो कैसा हो जाता है? डार्क पिंक या मेजेंटा। देखो बच्चों, बार बार कलर के बारे में ही पूछा जा रहा। जब चैप्टर मैंने पढ़ाया तब मैंने आपको बताया था कि ऐसे टेबल बना लेना, इंडिकेटर, ठीक है, एक में फिर एसिडिक में कलर, बेसिक में और न्यूट्रल में। इंडिकेटर टर्मेरिक लिख करके, फिनोल्फथलीन लिख करके, red litmus paper, blue litmus paper, red cabbage, China rose indicator, ऐसे लिख करके कि एसिड में उसका कलर कैसा होगा, बेस में उसका कलर है वो कैसा होगा, और आप इनको याद कर लेना, ठीक है। देखो अब इसमें भी सारे क्वेश्चन हैं ऐसे ही पूछे जा रहे हैं कि एसिड में कैसा कलर होता है और बेस में कैसा कलर होता है इंडिकेटर का। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है match the column. Match the column में क्या है कि कॉलम ए को आपको कॉलम बी के साथ मैच करना है। कर्ड, तो कर्ड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है बच्चों? Lactic acid. Ammonium hydroxide, ammonium hydroxide क्या है? ए आंसर होगा इसका है वीक बेस। नेक्स्ट है थ्री में आंट एसिड। आंट एसिड क्या है? Hydroxide of aluminium and magnesium. Antacid क्या होता है कि जो एसिड से रिलीफ दिलाता है, और वो क्या होता है बच्चों? एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इनसे क्या बनता है? Milk of magnesia. Next है आंट स्टिंग, जहाँ पर चींटी काटती है तो क्या इंजेक्ट करती है? फॉर्मिक एसिड, तो इसका आंसर क्या होगा? सी। नेक्स्ट है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड क्या है बच्चों? वीक बेस है, इसका आंसर क्या होगा? डी। ओके, तो इस तरह हमें ये क्या करने हैं? मैच करने हैं। ओके, तो ये जो बुक वर्क है बच्चों, इसको आप क्या करना है, आप अपनी बुक में फिल करेंगे और फिल करने के बाद आपको क्या करना है, इनको याद भी करना है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो क्या आ जाता है, चैप्टर बेस्ड प्रैक्टिस आता है। क्या आता है? Chapter based practice. Chapter based practice में आपको क्या करना है, मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन है। मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चन में फर्स्ट क्या है, basic soil can be corrected by added, कि जो बेसिक सोयल होती है उसमें हमें क्या ऐड करना चाहिए जिससे कि वो न्यूट्रल हो जाए। तो बेसिक सोयल है तो उसमें हम क्या ऐड करेंगे बच्चों, एसिड ऐड करेंगे, ठीक है। और एसिड में हम सोयल के अंदर क्या ऐड करेंगे, ऑर्गेनिक मैन्यूर, जो खाद होता है, जो गार्बेज से बनता है, कूड़, घर के कूड़े कचरे से, वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर है बच्चों, which of the following is not a strong acid. इसमें से कौन सा है जो स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है, तो क्या है बच्चों, एसिडिक एसिड है वो स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है। सल्फ्यूरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। एसिडिक एसिड जो है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, वो नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या आता है बच्चों, fill in the blanks type question है, आपको क्या करने हैं, ब्लैंक्स जो है उसमें फिल करना है, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the base turn Dash litmus to dash, कहता है कि बेस क्या करते हैं, red turn red litmus to blue, कि जो रेड लिटमस होता है उसको किसमें चेंज कर देते हैं, ब्लू लिटमस में है वो चेंज कर देते हैं। ओके, उसके बाद सेकंड नंबर पर है the acid turn dash colour to red cabbage juice to red, कि जो एसिड है वो पर्पल कलर होता है जो रेड कैबेज का, उसको किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, रेड कलर में कन्वर्ट कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है the reaction between an acid और a base to form salt and water is called neutralization reaction, कि the reaction between the acid and base to form salt and water is called neutralization reaction. तो इसमें क्या आएगा, न्यूट्रलाइजेशन। नेक्स्ट है tooth decay is caused by the dash produce due to dash dash decomposition of the dash particle stuck in our teeth. कहता है कि जो टूथ डिके, टूथ है वो डिके हो जाते हैं, किस वजह से होते हैं, क्योंकि एसिड प्रोड्यूस होता है। किससे प्रोड्यूस होता है, बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन से। और बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन क्यों होता है, क्योंकि हमारे जो टीथ हैं उन पर जो फूड पार्टिकल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, और वो फूड पार्टिकल्स में बैक्टीरिया क्या करते हैं, उसको डिकम्पोज करके एसिड की फॉर्मेशन कर देते हैं। ठीक है, हम जो खाना खाते हैं अगर अपने टीथ को प्रॉपरली साफ नहीं करते हैं तो खाना हमारे टीथ के चिपक जाता है। टीथ पर चिपकने के बाद वहाँ पर बैक्टीरिया डेवलप होते हैं। बैक्टीरिया क्या करते हैं, जो फूड पार्टिकल्स है उसको डिकम्पोज करके किस में कन्वर्ट कर देते हैं, एसिड में, और एसिड से फिर क्या हो जाते हैं, टूथ है वो डिके हो जाते हैं। Effective antacid contain, antacid means जो एसिडिटी से रिलीफ कराता है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, बेस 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 रिलीफ कराएगा, और बेस में क्या है, aluminium hydro sorry aluminium hydroxide भी होता है। यहाँ पर क्या है, magnesium hydroxide, milk of magnesia, दोनों ही क्या है, बेस हैं, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड भी और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी। उसके बाद नेक्स्ट है बच्चों, स्टेटमेंट दी गई है। स्टेटमेंट में आपको क्या बताना है कि स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है। ओके, तो फर्स्ट जो स्टेटमेंट है, an acidic solution give green colour with China rose indicator. तो ये स्टेटमेंट है, ये क्या है बच्चों, फॉल्स है, क्योंकि जो चाइना रोज इंडिकेटर होता है वो एसिड में कैसा कलर देता है, डार्क पिंक, या हम उसको बोलते हैं मेजेंटा। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, फॉल्स। नेक्स्ट है ammonium hydroxide is a strong base. ये स्टेटमेंट है बच्चों, ये भी फॉल्स है, क्योंकि जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड है वो क्या होता है, वीक बेस होता है, स्ट्रॉन्ग बेस नहीं होता है। नेक्स्ट है aluminium hydroxide is an alkali. तो ये भी क्या है, ये स्टेटमेंट है, ये भी क्या है, फॉल्स है। ओके, नेक्स्ट है battery acid is dilute sulphuric acid, कि बैटरी के अंदर डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड होता है, तो ये स्टेटमेंट क्या है बच्चों, ट्रू है। उसके बाद फिफ्थ स्टेटमेंट है a salt solution that turn red cabbage juice to red in basic in nature. कहता है कि जो साल्ट सॉल्यूशन होता है वो क्या करता है, रेड कैबेज जूस को juice to red in base in nature, कि रेड रहता है बेस और बेस इन नेचर है, तो ये क्या है, ये स्टेटमेंट है, ये भी क्या है बच्चों, फॉल्स है।
कहता है कि जो साल्ट सॉल्यूशन है वो रेड कैबेज जूस का रेड कलर को बेसिक में केस में करता है, रेड कलर में कन्वर्ट कर देता है। तो ये स्टेटमेंट क्या है बच्चों, फॉल्स है। तो ये इस तरह जो स्टेटमेंट दी गई हैं ये आपको कब समझ में आएंगी, सभी में देखो वही पूछा गया है कलर का। एक तो आप बच्चों ऐसे टेबल बना लेना, यहाँ पर क्या लिखना इंडिकेटर, यहाँ पर क्या लिखना एसिड, और यहाँ पर क्या लिखना बेस में, और यहाँ पर क्या लिखना आगे क्या लिखना न्यूट्रल भी आप लिख सकते हो, ठीक है। अब इंडिकेटर में क्या है, turmeric, red litmus paper, blue litmus paper, ठीक है, चाइना रोज इंडिकेटर। और एसिड में कलर कैसा होता है, जैसे टर्मेरिक का है एसिड में कैसा रहेगा, येलो का येलो रहेगा, बेस में कैसा हो जाएगा, रेड हो जाएगा, न्यूट्रल भी में भी कैसा रहेगा, येलो ही रहेगा। ऐसी ही रेड लिटमस पेपर है, एसिड में कैसा रहेगा, रेड ही रहेगा, बेस में कैसा हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा, न्यूट्रल में कैसा रहेगा, रेड। तो इस तरह टेबल बना के और आप एसिड में इंडिकेटर का कलर कैसा होता है, बेस में कैसा होता है और न्यूट्रल में उसका कलर कैसा रहता है, ये आप याद कर लेना। ओके, अच्छे से याद होने के बाद ये फिर ये चैप्टर है, ये आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है, आप इसको ईजिली कर पाओगे, ठीक है। आज अपनी बुक में ये बुक वर्क भरना है। बुक वर्क भरने के साथ साथ आपको टेबल भी वो याद करनी है अगर आपने अब तक नहीं बनाई है। अदरवाइज जब चैप्टर पढ़ा है तब बताया था, मेरे को उम्मीद है कि आप सभी वो टेबल बना चुके होंगे और आप सभी को पता भी होगा कि जो इंडिकेटर हैं उनका एसिड में कलर कैसा होता है और बेस में कलर है वो कैसा होता है, ठीक है। तो बुक वर्क फिल करनी है बच्चों आपको, और इसके साथ साथ बुक वर्क में ये आप वर्क आपको याद भी करना है। ओके, धन्यवाद बच्चों।